हलो बच्चों, चला हो, जह हम स्टार्ट करते हैं, प्रॉब्लेम सेट नाइन, कौन से टॉपिक का है प्रॉब्लेम सेट नाइन, चाप्टर 3, एडिशन और सब्स्ट्रेक्शन, सो स्टार्ट करने के पहले हमें यहाँ पे प्राक्टिस के तोर पर एक एक एग्जांपल दिया है, तो क्या है वो एक्जांपल, तो दूरिंग पोलियो एरेडिक्शन कांपनिंग, 3,17,658 चिंट्रेंट वेर गिवन पोलियो वैसिन, इन वन दिस्ट्रिक्ट, और 2,4969 चिंट्रेंट इन अन अन अदर, तो अल तोगेदर, हाँ मेनी चिंट्रेंट गट दे वैसिन, तो य इतना होता है, that means addition की तो क्या answer आएगा, वो हमें देखना है, तो देखो, यहापे जो addition की है, वो है, 3,70,658 चिंट्रेंट की है, हमने 2,4969 चिंट्रेंट, तो 8 प्लस 9 होता है, 17, तो 7 यहापे लिग दिया, 1 को आगे forward कर दिया, सो 6 प्लस 5 प्लस 1 हो जाएगा 12, सो 2 यहापे लिग दिया, 1 को आगे और हम आगे forward कर देंगे, तो 9 प्लस 6 होता है, 15 प्लस जो 1 आगे forward किया था 1, सो वो हो गया, total 16, सो 6 यहापे लिग दिया, 1 को आगे forward कर दिया, So, 7 plus 4 plus 1 होता है 12. So, 2 यहाँ पे लिख दिया 1 को आगे forward किया. So, 1 plus 1 हो जाएगा 2. Okay? और 3 plus 2 हो जाएगा 5. So, all together कितने बच्चों को भैसिन मिल गया? 5,26,627. So, इतने बच्चों को क्या मिली भैसिन मिली है? यह था एक practice question. अभी हम start करते problem set 9 को. So, problem set 9 में question 1 है. In a certain election 13,47,048 women and 14,29,638 men cast their votes. Okay? How many votes were pulled all together? So, एक election हुआ था उसमें कुछ औरते थी और कुछ पुरूश थे. तो उनका different different उनोंने क्या दिया है? हमें count दिया है. पर दोनों को अगर मिलाएंगे तो total कितना count होता है? वो हमें देखना है. So, उसके लिए हमें addition करने पड़ेंगे. So, women कितने थी? Women's के vote कितने थे? 13,47,048. Okay? और men's के vote कितने है? 14,29,638. So, देखो यहाँ पर addition करेंगे तो 8 प्लस 8 हो जाएगा 16. So, 1 को आगे forward कर दिया. So, 4 प्लस 3 कितने होता है? 7. और जो 1 आगे forward किया प्लस वो 1 तो हो गया 8. यहाँ पर 6 प्लस 0, 6. 7 प्लस 9 होता है 16. 16 का 6 यहाँ पर 1 को आगे forward किया. So, 4 प्लस 2 होता है 6 प्लस 1 हो गया 7. So, next है 4 प्लस 3 कितना होता है? 7. और 1 प्लस 1 हो गया 2. So, जो फाइनल अंसर हमें मिला तो वो क्या आया? 27,76,686. So, इतने total क्या हो गया? वोत मिले थे. अभी question 2 है. What will be the sum of smallest and largest 6-digit number? So, देखो smallest 6-digit number कौन सा है? 1 लैक. और largest 6-digit number कौन सा है? 9,99,999. अगर हम इसके addition करेंगे तो हमें फाइनल अंसर क्या मिलेगा? So, देखो 0 प्लस 9-9, 0 प्लस 9-9, 0 प्लस 9-9, 0 9-9, 0 9-9, और यह हो गया 9 प्लस 1. तो वो क्या हो गया? 10. So, इसका हमें फाइनल अंसर क्या मिल गया? 10,99,999. नेक्स्ट है? Question 3. If Sureka Tye brought a tractor for Rs. 8,7,957 and Taser for Rs. 32,609. So, how much money did she spend together? उसने एक tractor खरीदा और एक दूसरा वहिकल खरीदा. तो वो दोनों के उसने अलगला गुरुपी spend के, right? खरीदी. बट अगर दोनों के addition करेंगे तो total उसने कितना spend किया? वो हमें निकालना है. So, अगर हम addition करेंगे तो देखो, 7 प्लस 9 कितना हो जाएगा? 6. Okay? So, 5 प्लस 1 हो गया? 6. Again, 9 प्लस 5 कितना हो गया? 15. So, 1 को आगे हमने forward कर दिया. So, again, 7 प्लस 2 कितना होता है? 9. प्लस जो 1 आगे forward किया? वो. तो वो हो गया 10. So, 0 यहाँ पर आगया. 1 आगया, आगया. So, 3 प्लस 1 हो गया 4. और 8 as it is. So, final answer हमें क्या मिल गया? 8,040,566. अभी next question देखते है. Question 4. So, question 4 क्या है? A textile mill produced 17,24,938 meters of cloth last year. Okay? And 23,47,056 meters this year. So, what was the total production for the 2 years? पिछले साल जो textile mill का production था, वो था 17,24,938. और अभी इस साल का जो था, वो 23,47,056. So, अगर हम दोनों के addition करेंगे, तो हमें total production मिल जाएगा last 2 years का. Okay? So, अगर हम total करेंगे, तो देखो, 8 प्लस 6 होता है 14. तो 4 यहाँ पर लिख दया, 1 को आगे forward किया. So, 5 प्लस 3 होता है 8, प्लस 1, 9. 9 यहाँ पर आगया. 9 प्लस 0, 9. 7 प्लस 4 होता है 11. 1 यहाँ पर लिख दया, 1 को आगे forward किया. So, 4 प्लस 2, 6 प्लस 1, 7. So, 7 plus 3 होता है, 10 यहापे 0 लिखता है, वनको आगे forward किया. So, 2 plus 1 plus 1 कितना हो गया? 4. So, total production कितना हुआ? 40,071,994 meters was the total production for 2 years. Abhi next question for you. If the government gave Rs. 34,62,950 worth of computers, okay, computers. and 3,26,578 worth of TV sets to the school, okay. So, what is the total amount is spent on these equipments? So, देखो, government ने क्या किया, कुछ computers दे और कुछ TV sets दे. So, computer की जो price थी sets की, वो थी 34,62,950, okay. और TV sets की price क्या है? 3,26,578. इतना उनने spend किया. बट यह अलग-अलग दिखा है, तो अगर total निकालना है, तो हमें दोनों के addition करनी पड़ेगी. तो addition में देखो, 8 plus 0 हो गया, 8, 5 plus 7, कितना होता है, 12. So, 2 यहाँ पे लिख दया, 1 को आगे forward कर दिया. So, 9 plus 5 होता है, 14, plus 1, कितना हो गया, 15. 5 यहाँ पे लिख दया, 1 को आगे forward कर दिया. So, 6 plus 2 होता है, 8 plus, जो 1 है, वो 9. Again, 6 plus 2, 8, 4 plus 3, 7, और दे 3, as it is. So, total amount spent on equipment is 37,89,528. So, यह था आपना problem set 9. ऐसे ही पढ़ा ही करते रहो. Thank you.